JAI HIND दोस्तों, मैं Mithlesh sahu स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल ncc WAY पर। तो दोस्तों, आप लोग को पता होगा इंडियन आर्मी ने अग्निवीर्स के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन अनाउंस कर दिया है। तो आज मैं आप लोग को बताऊंगा, अगर आप एक एनसीसी कैडेट हैं, आपके पास ए सर्टिफिकेट या बी सर्टिफिकेट या सी सर्टिफिकेट है या आपने आरडीसी किया है तो आपको कौन-कौन से बेनिफिट्स मिलेंगे, ये सारा डिटेल आपके जो आर्मी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है उसमें आप लोग देख सकते हो खुद से, और उसी चीज़ को मैं आज आप लोग को एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले आपको बता देता हूं जो इंडियन आर्मी के द्वारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन निकाला गया है उसको। तो ये देख सकते हो रिक्रूटमेंट रैली नोटिफिकेशन, और यहाँ पे लिखा है online registration is mandatory, all candidate to log in in to join Indian army website, registration will be opened from July, मतलब 1 जुलाई से इसमें रजिस्ट्रेशन चालू होगा। आप लोग को पता होगा, मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी बताया है। Onwards by respective A R Os from Agniveer general duty, Agniveer technical, Agniveer technical, aviation, ammunition और एग्जामिनर के लिए जो निकालेगा, अग्निवीर क्लर्क, स्टोर कीपर और टेक्निकल, अग्निवीर ट्रेडमैन टेंथ पास। तो जितने भी ट्रेड वाइज हैं वो सबके लिए Eligibility criteria, कौन कितने क्लास पढ़ा होना चाहिए इस पे भी बताया है, एज क्या होना चाहिए ये भी बताया है मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में। तो आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं। और सब अब आते हैं सबसे मेन टॉपिक कि सी सर्टिफिकेट होल्डर्स के लिए इसमें क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। तो सब नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, देख सकते हो। नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो एक सेक्शन मिलेगा आपको यहाँ, ये बोनस मार्क्स इन सीई। तो यहाँ पे देख सकते हो है एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर्स, यहाँ पे मिलेगा आपको एनसीसी सर्टिफिकेट होल्डर्स के लिए। तो एनसीसी ए सर्टिफिकेट होल्डर हो अगर आप, तो आपको 5 नंबर का बोनस दिया जाएगा for all trades as per rally notification. तो अगर आपके पास ए सर्टिफिकेट है तो आपको 5 नंबर का बोनस अंक दिया जाएगा, और आपके पास अगर बी सर्टिफिकेट है तो आपको 10 नंबर का बोनस अंक दिया जाएगा for all trades as per rally notification. और अब आता है सबसे इम्पोर्टेंट सर्टिफिकेट सी सर्टिफिकेट। तो अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको 15 नंबर देंगे, 15 नंबर का बोनस अंक मिलेगा। कौन-कौन से ट्रेड में मिलेगा? क्लर्क के लिए मिलेगा, स्टोर कीपर टेक्निकल के लिए मिलेगा और टेक्निकल के लिए मिलेगा। तो अगर आपके पास ए सर्टिफिकेट है तो 5 नंबर का बोनस अंक समझना, और बी सर्टिफिकेट है तो 10 नंबर का बोनस अंक मिलेगा ऑल ट्रेड्स के लिए। और अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है तो आपको 15 नंबर का बोनस मिलेगा कौन-कौन से ट्रेड में, तो क्लर्क, स्टोर कीपर, टेक्निकल और टेक्निकल में। उसके बाद NCC C certificate holder, एक एनसीसी सी सर्टिफिकेट होल्डर्स हो और अगर आप ट्रेडमैन्स के लिए डालते हैं तो आपको रिटन एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा। यहाँ पे एफ वाले सेक्शन में देख सकते हो एनसीसी सी सर्टिफिकेट exempted from C E मतलब अग्निवीर जी डी अग्निवीर ट्रेडमैन। तो अगर आप लोग जन जी डी मतलब जनरल ड्यूटी और ट्रेडमैन के लिए डालोगे, मतलब यहाँ से समझना है आपको कि अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है और आप जनरल ड्यूटी और ट्रेडमैन के लिए डालोगे तो आपको रिटर्न एग्ज़ाम नहीं देना पड़ेगा। उसके बाद जी सेक्शन जो है उसमें लिखा है NCC C certificate holder and participate in RDC Republic Day camp. यहाँ पे वो बोला गया है अगर आपके पास एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है और आप एनसीसी के आरडीसी जो परेड होता है उसमें जो रिपब्लिक डे परेड होता है उसमें अगर आपने पार्टिसिपेट किया है तो आपको एग्ज़ाम रिटर्न एग्ज़ाम तो माफ़ होगा, साथ ही साथ क्लर्क और स्टोर कीपर टेक्निकल और टेक्निकल के लिए भी फॉर्म डाल सकते हो। और ऊपर में अगर सिर्फ सी सर्टिफिकेट है आपके पास तो आप लोग को, को भी रिटर्न नहीं देना पड़ेगा, लेकिन कौन कौन से ट्रेड में सिर्फ डाल सकते हो तो जनरल ड्यूटी और ट्रेडमैन के लिए, ठीक है। और अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है प्लस आपने आरडीसी किया है तो आपका रिटर्न माफ़ होगा, प्लस आप तीन फील्ड तीन ट्रेड्स में डाल सकते हो, कौन कौन सा, तो क्लर्क में और स्टोर कीपर टेक्निकल में और टेक्निकल में। तो यही नोटिफिकेशन बताना था। लोगों के पास अगर एनसीसी का ए सर्टिफिकेट या बी सर्टिफिकेट या सी सर्टिफिकेट है तो कैसे step by step form apply करना है, इस पर मैं आप डिटेल वीडियो लाऊंगा। तो अगर आप लोगों ने चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को एक लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। अब बहुत से कैंडिडेट्स के मन में एक सवाल आ रहा होगा, और सवाल क्या आ रहा होगा मैं बता रहा हूँ कि अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट है और आपके सी सर्टिफिकेट में आपका ग्रेड आ गया सी, तो क्या आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं? तो बिल्कुल हैं। क्यों हैं? क्योंकि इस बार के नोटिफिकेशन में कहीं भी ये मेंशन नहीं किया गया है। आप लोग पूरा नोटिफिकेशन जाके देख सकते हो, कहीं पे भी ये मेंशन नहीं किया गया है कि अगर आप सी सर्टिफिकेट होल्डर हो तो कम से कम आपको बी ग्रेड होना चाहिए, ऐसा नहीं बोला गया है। तो आप लोगों के पास अगर सी सर्टिफिकेट है और सी ग्रेड आ गया है कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग फॉर्म इसमें अप्लाई कर सकते हो, आपको बोनस अंक दिए जाएंगे। और इम्पोर्टेंट चीज़ बता दूं, कैडेट्स जो पिछले सत्र में एनसीसी का ए सर्टिफिकेट का एग्ज़ाम दिया हो या बी सर्टिफिकेट का या सी सर्टिफिकेट का, उनका अभी रिज़ल्ट नहीं आया है, तो वो लोग सोच रहे होंगे क्या इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो फॉर्म अप्लाई के लिए चालू होगा वो एक जुलाई से चालू होगा और जितने भी कैडेट्स ने एनसीसी का एग्ज़ाम दिया है उन सभी का लगभग एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आने ही वाला है। कुछ ही दिन में आप लोग का रिज़ल्ट आ जाएगा, तो आप लोग उसके थोड़ा सा वेट कर लेंगे, उसके बाद इसमें फॉर्म डालेंगे। तो यही छोटा सा इन्फॉर्मेशन था। जैसे ही ये रजिस्ट्रेशन चालू होगा तो मैं अपने एक नया वीडियो लाऊंगा, उस पर डालूंगा detail, step by step form कैसे भरना है, सारा चीज़ डिटेल बताऊंगा। तो चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को एक लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।